हाँ। गुड इवनिंग, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और दो चार दिन के बाद ही शायद ब्लॉग आ रहा है, तो मैं थोड़ा बिज़ी थी। आपको पता है घर गांव में बहुत काम रहते हैं, तो जो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है वो ज़रूर देखिएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो आजकल हमारे बगीचे का काम लगा है पहाड़ों में, सबके हिमाचल में यही काम है। ऐसा नहीं कि मैं मैंने ही ये काम किया है, सबके यही काम लगा है। और चलिए थोड़ी सी मैंने आपके साथ रेसिपी भी शेयर की है, किस चीज़ की है ये, ये आपको मैं आगे शेयर करूँगी। तो देखते हैं कौन कितनी वीडियो देखता है। तो स्किप मत करिएगा, क्योंकि ना तो मेरा वॉच टाइम बढ़ेगा ना आप लोगों का फ़ायदा है, कुछ नहीं मिलेगा। तो प्लीज़ स्किप मत करना। तो जो मैंने आप आपके साथ आगे शेयर किया है, तो देखते हैं कौन कौन वीडियो को फुल देखेगा और कमेंट बॉक्स में क्या मिलेगा मेरे को। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपको दूसरे व्लॉग में।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरे पास ना कल की वीडियो थी, थोड़ी सी मैंने ऐसे क्लिप ली थी। ये पेड़ ख़राब हो गया था, सेब का पेड़ है, ऐसे भी मतलब दूसरे वैरायटी का है, गंदा सा है खाने को। तो इसके हम ऐसे भी कट्टे भरते हैं, मतलब बुरे के लिए भरते हैं, तो इसको हमने काट दिया था। तो देखिए इस तरह से कटर से हमने काटा था इसको, ये गिर ही नहीं रहा था। तो वो फिर हस्बैंड ने बोला कि भी आ जाओ, थोड़ा सा इसको सपोर्ट दे दो, फिर इसको नीचे काटेंगे। तो ये देखिए ये अंशु है और बेटा आजकल नहीं है, बेटा गया है नानी के घर। तो ये हस्बैंड इसको मतलब ऐसे कटर से काट रहे हैं। तो देखिए ये तेल डाल रहे हैं, मतलब पेट्रोल पेट्रोल डाल रहे हैं। तो इसमें कुछ ऑयल पता नहीं टूटी ऑयल बोलते हैं क्या बोलते हैं, और दूसरे साइड से इसमें जो काला ग्रीस होता है वो डाल रहे हैं। तो यहाँ पे मैं साथ उठी हूँ। तो देखो इस तरह से पेड़ हो गया था, ख़राब हो गया था ये पेड़। तो मतलब इस तरह से कीड़े लग गए थे। ये थोड़ा सा दूसरे पेड़ में टंग गया था, तो इसको निकाल रहे हैं। तो मैं साथ साथ में दराट से इनको काट रही हूँ, जो छोटी छोटी लकड़ियाँ हैं उनको काट रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये आज का है, मतलब आज आज है सैटरडे, सैटरडे के दिन का है। तो ये हमारे बगीचे में सूखा पेड़ था, इसको हम गिरा रहे हैं। ये दो जने आए थे, मामा जी वगैरह, इनको काटने, जो बोलते हैं हमारे चिरानी बोलते हैं इनको, आप लोगों के क्या बोलते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो इसमें ना मतलब पेड़ है तो रस्सी बांध रहे थे, क्योंकि ये इधर उधर गिर जाता तो पेड़, सेब के पेड़ ख़राब कर लेता। तो इस तरह से इसको बांध ली थी इन्होंने, रस्सी बांध ली थी ताकि इसको आप बैलेंस हम एक साइड को खींच सके। तो देखिए आप इस तरह से, मेरे को तो इनसे डर ही लग रहा था।
तो देखिए कितनी ऊंचाई में गए थे। तो फिर देखिए ये बैठ गए और ये इसमें थोड़ा सा कुल्हाड़े से थोड़ा सा गैप कर रहे हैं। फिर दूसरी साइड उन्होंने इसमें आरी से मार दिया था कट कट लगा दिया था उसी तरह से, फिर गिर गया था। ये देखिए आप लोग भी इस तरह से लग गए थे खींचने। तो सामने का व्यू बहुत प्यारा सा था। तो देखिए यहाँ पे पेड़ में ना मतलब एक टहनी आ गई थी तो वो भी हम बाँध रहे थे। इसके लिए रस्सियाँ कम पड़ गई थी, एक इन्होंने बाँध ली थी और दूसरी मैं बाँध रही हूँ। तो देखिए आप ये लगे काटने और हम लगे रस्सी बांधने ताकि सेब की टहनी भी सेफ़ रह सके। तो देखिए आप लोग इस तरह से इन्होंने दूसरी साइड से आरी लगाई थी और ये थोड़ा सा मतलब पेड़ पीछे को रस्सी ले गए थे, पेड़ को खींचने लगे थे ताकि बैलेंस बन पाए, बन जाए इस साइड को।
हम्म।
ये भाई जी के बेटे थे मतलब बड़े वाले भाई के बेटे हैं, इन, इनके भाई हैं मतलब मेरे भी भाई हैं। तो ये देखिए तो थोड़ा सा इसमें बैलेंस बनाया इस साइड को तो, तो एकदम से सेफ़ निकल गया था ये पेड़। ना तो सेब की टहनी में लगी ना कहीं और जगह लगी तो एकदम साफ़ जगह में निकल गया था नीचे। तो देखिए आप लोग भी और अच्छे से थोड़ा सा इसमें एक नीचे वाले पेड़ में थोड़ा सा ये लग गया था, इसकी थोड़ी सी खाल छिल गई थी, बाकी कुछ नहीं था जो मैंने आप लोगों के साथ आगे शेयर किया है। तो देखिए आप लोग, और ये शाम का व्यू है, बहुत प्यारा सा व्यू है सच्ची में। तो मैंने सोचा आप लोगों को शेयर तो बनता है। आज बहुत दिन के बाद मेरा ब्लॉग आ रहा है, बहुत दिन तो दो चार दिन के बाद मेरा ब्लॉग आ रहा है। बिज़ी हूँ आजकल, आप लोगों को पता है क्या काम लगा है। तो देखिए मतलब इस साइड को धूप चली गई थी और उस साइड को धूप है, बहुत अच्छा मतलब व्यू हो रहा है। तो सामने माता शिकारी की फ़ोटो है, तो सॉरी फ़ोटो नहीं है <laughs> यहाँ पे ये पहाड़ है, माता शिकारी का पहाड़ था, सॉरी इस बात के लिए। तो देखिए आप लोग ये पेड़ काट लिए थे हमने, मतलब एक पेड़ दूसरी साइड को छोटे छोटे पेड़ थे तो उसके इसके आगे वाला जो हिस्सा था ये बचा था। तो ये देखिए पीछे का हिस्सा ये वाला है। तो इस तरह से हमने ए, मतलब काट लिया। ये दूसरे पेड़ अब औरों के है। देखिए जो उसकी छाल जो निकल गई थी उसकी, तो उसमें मैं, मैं चिकनी मिट्टी और गोबर का वो किया है, घोल किया है, उसको लगा रही हूँ ऐसे ऐसे इस तरह से। मेरे पास साथ कोई नहीं था, थोड़ी सी मैंने क्लिपिंग भी खुद ली है, तो थोड़ा कैमरा हिल रहा है इस बात के लिए सॉरी आप लोगों को। तो फिर शाम का टाइम था, मतलब और अब धूप चली गई थी, बहुत दूर चली गई थी। तो ये देखिए ये गिराया था वो पेड़, और ये देखिए सामने का व्यू।
तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी और अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना जो मेरे न्यू चैनल में न्यू होंगे। तो ये देखिए, ये कल कटर से काट ली थी क्योंकि इसकी टहनी सूख गई थी, एक टहनी इसकी रह गई। तो मैंने सोचा चलो एक साल और निकाल देगा। ये जो इसके छिलका है बाहर का सूख गया था मतलब कैंकर हो गया इसमें। तो मैं इसमें थोड़ा सा ये घोल इसका लगाऊँगी। तो एक साल के लिए ये टहनी भी रह जाएगी, अगले साल शायद ये पेड़ भी चला जाएगा पूरा का पूरा। तो देखिए आप लोग, फिर मैं आ गई थी मतलब पेड़ में चढ़ गई थी, फिर से थोड़ी थोड़ी टहनी काटी थी। ये देखिए ज़मीन नीचे है और मैं बहुत ऊपर आ गई हूँ पेड़ में। ये ये तो तसला है जिसमें मैंने घोल है, ये भी मैंने पेड़ में ही टांग लिया था। तो देखिए आप लोग, और अब मैं उतरने की तैयारी में हूँ। तो देखिए नीचे मतलब कैमरा ना बहुत हिल रहा था, अंशु भी मेरे साथ नहीं थी तो मैंने एक हाथ में कैमरा लिया था और फिर अच्छे से चल भी नहीं पा रही थी। ये देखिए तो अब मैंने छलांग मार दी। तो देखिए फिर आ गई थी मैं घर और ये मैंने कढ़ाई में डाला था, घी गरम करने को डाला था और मैं बना रही हूँ गाजर का हलवा। तो यही था वो जो मैंने आप लोगों को बताया है पीछे भी और ब्लॉग में भी यही सस्पेंस है। तो देखते हैं वीडियो कौन कौन देखता है। और देखिए ये थोड़ी देर मैंने रहने दिया था ढक्कन लगा के पाँच मिनट, उसके बाद मैंने इसमें दूध ऐड कर दिया और दूध ऐड करने के बाद ये अच्छे से थोड़ा सा इसमें दूध रह गया था और मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिया। ड्राई फ्रूट में बस इतना ही है, अखरोट है और क्या बोलते हैं अखरोट, सॉरी ड्राई फ्रूट नहीं, गुड़ डाली पहले और ड्राई फ्रूट मैं अभी डालूँगी। देखिए आप अब अब डाले मैंने ड्राई फ्रूट, उसमें मूंगफली और अखरोट और बादाम डाले थे मैंने, अच्छे से हो गया था ये। और फिर मैंने उतार भी लिया था, तो बहुत अच्छा यमी सा बना था, टेस्टी सा। अगर अच्छे से कोई रेसिपी शेयर रेसिपी चाहिए किसी को तो बोल देना कमेंट बॉक्स में ज़रूर। और अब मैंने कढ़ाई साफ़ कर दी थी और इसमें मैंने ऑयल डाल दिया और सूखा मसाला पूरा डाल दिया जो भी था मेरे। तो देखिए अब मैंने इसमें प्याज भी ऐड कर दिया। आजकल ना धुआं धुआं सा रहता है क्योंकि बहुत बार बहुत टाइमली आग जल जाती है। तो देखिए ये मैंने टमाटर डाल दिए हैं, थोड़ा सा मैंने इसमें पानी भी ऐड कर दिया। तो मैं बना रही हूँ गोभी की सब्ज़ी, मैंने फूल गोभी काट के रखी थी तो वो मैं बना रही हूँ। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे, अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। तो मिलती हूँ आपको दूसरे ब्लॉग के साथ। Bye bye.